थ्री किलोवाट लें या फिर फोर किलोवाट का, इनर टैंक पर कौन सी कोटिंग सही रहेगी और कौन से ब्रांड की वारंटी सबसे बेस्ट होती है। अगर आपके दिमाग में भी Instant Geyser लेने से पहले ऐसे ही सवाल घूम रहे हैं तो फिक्र नॉट दोस्त, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना पड़ेगा। तो अगर आप तैयार हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को विथ ओनली फैक्ट्स, नो बकवास। शुरुआत करते हैं Instant Geyser से। तो दोस्त, Instant Geyser एक ऐसा कॉम्पैक्ट डिवाइस है जो आपको झटपट पानी गर्म करके देता है। इसे टैंकलेस Water Heater भी कहते हैं, लेकिन वो अलग बात है कि इसमें भी एक छोटा सा टैंक होता है। ये छोटा सा मैजिक बॉक्स आपके Kitchen सिंक, वॉश बेसिन या फिर क्विक बकेट बाथ के लिए परफेक्ट होता है। लेकिन क्या आपके लिए एक्चुअली में एक Instant Geyser खरीदना सही रहेगा या फिर आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके लिए एक स्टोरेज गीजर बेस्ट रहेगा? तो इसी डाउट को अच्छे से क्लियर करने के लिए आइए सबसे पहले बात करते हैं instant geyser versus storage geyser में से कौन सा ज्यादा बेहतर होता है। तो चलिए इसके लिए दोनों के बीच में एक क्विक कंपैरिजन कर लेते हैं। Instant Geyser अपने साइज में बहुत ही छोटा होता है, ऑलमोस्ट एक माइक्रोवेव जितना। वहीं स्टोरेज गीजर बड़ा होता है, ऑलमोस्ट एक गैस सिलेंडर के साइज के जितना बड़ा। वहीं इसके हीटिंग टाइम की बात करें तो Instant Geyser के नाम के हिसाब से इसका हीटिंग इंस्टेंट होता है और ये एक से दो मिनट में ही पानी को गर्म कर देता है। और वहीं स्टोरेज गीजर में नहाने लग पानी को गर्म करने में पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाता है। वहीं अगर इसके एनर्जी इफिशियंसी की बात करें तो Instant Geyser उतना ही पानी को गर्म करता है जितना कि आपको चाहिए होता है, लेकिन वहीं स्टोरेज गीजर पूरे टैंक के पानी को गर्म करता है, चाहे आपको एक मग चाहिए या फिर दस mug. Continuous hot water supply की बात करें तो Instant Geyser में आपको पानी के टेम्परेचर को कंसिस्टेंट रखने में मुश्किल हो सकती है, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी लिमिटेड पानी गर्म करने को मिलता है। लेकिन वहीं स्टोरेज गीजर में आपको इसके बड़े टैंक होने की वजह से इसमें आपको टेम्परेचर कंसिस्टेंट मिलता है। आखिर में प्राइस की बात करें तो generally instant geyser storage geyser के मुकाबले काफ़ी सस्ता होता है। अगर हम Instant Geyser और स्टोरेज गीजर को अपने खाने से कंपेयर करें तो Instant Geyser बिल्कुल मैगी नूडल्स की तरह होती है, क्विक एंड कन्वीनियंट। वहीं स्टोरेज गीजर बिल्कुल बिरयानी की तरह है, टाइम तो लगता है लेकिन जब रेडी हो जाए तो एक अलग ही कंसिस्टेंसी का स्वाद मिलता है। तो अगर दोनों के बीच डिफरेंस जानने के बाद लग रहा है कि आपको एक स्टोरेज गीजर की जरूरत है तो आप यूट्यूब पर best storage geyser by eLectronics vaLa search करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको Instant Geyser खरीदना है तो बने रहे इस वीडियो में और किसी भी पॉइंट को मिस मत करिएगा, क्योंकि हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही जरूरी है और हर एक पॉइंट के ऊपर हम लोग बहुत ही डिटेल में बात करेंगे। आइए बात करते हैं Instant Geyser का शॉपिंग करने से पहले आपको क्या क्या पता होना चाहिए। ये सेक्शन थोड़ा टेक्निकल लग सकता है, लेकिन don't worry, मैं आपको बिल्कुल ही सिंपल लैंग्वेज में समझाने का कोशिश करूंगा। पहला है टैंक मटेरियल, जिसमें स्टेनलेस स्टील या फिर ग्लास लाइन टैंक सबसे बढ़िया होते हैं। कुछ ब्रांड्स इसे फैंसी नेम भी देते हैं, जैसे कि टाइटेनियम स्टील या फिर ड्यूरोनॉक्स, लेकिन आपको हमेशा उनकी मार्केटिंग गिमिक से दूर रहकर आपके लिए एक स्मार्ट डिसीजन लेना होगा। एक और बात, कई बार आपको ग्लास लाइन टैंक में पानी गर्म होने की आवाज़ ज़्यादा आ सकती है, लेकिन इस बात का आप टेंशन मत लीजिएगा, ये टैंक काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग होता है। सेकंड पॉइंट, अगर हीटिंग एलिमेंट की बात करें तो इन्हें मैंने क्वालिटी के हिसाब से इस ऑर्डर में रखा है। सबसे पहले ग्लास कोटेड इनक्लोए, उसके बाद आता है इनक्लोए निकेल कोटेड कॉपर, उसके बाद आता है कॉपर और सबसे लास्ट में आता है हमारा स्टेनलेस स्टील। याद रखिए, हीटिंग एलिमेंट की क्वालिटी सीधे इक्वल होती है एक लॉन्ग लास्टिंग गीजर की, और इनमें से glass coated enclosed heating element सबसे बेस्ट होते हैं, क्योंकि ना ये सिर्फ क्रोजन से बल्कि हार्ड वाटर से भी आपके गीजर को प्रोटेक्ट करते हैं। तो अगर आपके एरिया में हार्ड वाटर आता है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ग्लास कोटेड इनक्लोज या फिर निकल कोटेड कॉपर एलिमेंट वाला गीजर ही अपने लिए सिलेक्ट करिएगा। अगला पॉइंट है आफ्टर सेल सर्विस। ब्रांड चुनते वक्त बिना भूले आप इसे जरूर चेक करिएगा, क्योंकि मार्केट में मौजूद कोई भी ब्रांड परफेक्ट नहीं है, लेकिन कुछ ब्रांड दूसरों से बेहतर जरूर होते हैं और आपको बढ़िया आफ्टर सेल सर्विस भी देते हैं, जैसे कि बजाज हो गया, V-Guard और हैवल्स। अगला पॉइंट है इंस्टॉलेशन। सिर्फ फ्री इंस्टॉलेशन को दे करके आप किसी भी ब्रांड को फाइनलाइज मत कीजिएगा, क्योंकि कई बड़े ब्रांड सिर्फ शहरों में ही फ्री सर्विस देते हैं, गांव और छोटे शहरों में नहीं। और अगर आप खुद से इंस्टॉलेशन करवा रहे हैं तो एक बार कंपनी से जरूर कंफर्म कर लें कि इससे इसकी वारंटी पर कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। और इंस्टॉलेशन के टाइम मेक श्योर कि अर्थिंग के साथ साथ बाकी सेफ्टी नॉर्म भी पूरे हों, क्योंकि हमारे लिए खुद का और हमारे फैमिली का सेफ्टी प्रायोरिटी सबसे पहले होती है। इसी के साथ बढ़ते हैं सेफ्टी फीचर्स पर, जिसमें आपको pressure release valve, anti siphon system, dry heating protection और ओवरहीट प्रोटेक्शन जैसे सभी स्टैंडर्ड फीचर मिल जाते हैं, जो कि नॉर्मली आपको ज़्यादातर सभी ब्रांड्स में देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसके बारे में हम लोग और आगे वीडियो में बात करेंगे। इसलिए अगर कोई ब्रांड इन्हें स्पेशल बोले तो आप समझ जाइए कि भारी मार्केटिंग चल रही है। लेकिन हाँ, अगर आपको इसमें कोई एक्स्ट्रा सेफ्टी फीचर्स जैसे कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर या फिर ऑटो कट थ्री पिन स्विच जैसे फीचर्स मिल जाए तो ये आपके गीजर के लिए एक प्लस पॉइंट होगा। और कभी भी गीजर को ऑन करके घर से बाहर ना जाएं, ये आपके घर के लिए ऑन माइक्रोवेव में अल्युमिनियम फॉइल रखने जैसा डेंजरस हो सकता है, जिसे आग पकड़ने का भी खतरा रहता है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये सब तो ठीक है, पर मेरे लिए कौन से साइज का Instant Geyser परफेक्ट रहेगा, तो चलिए इसके बारे में भी हम लोग छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो एक से दो लोगों के लिए एक से तीन लीटर का Instant Geyser या फिर दस से पंद्रह लीटर का स्टोरेज गीजर। वहीं तीन से चार लोगों के लिए तीन से छह लीटर का Instant Geyser या फिर पंद्रह से पच्चीस लीटर का स्टोरेज गीजर। और अगर आपके फैमिली में चार लोगों से ज़्यादा हैं तो फिर आपको पच्चीस लीटर या फिर उससे ज़्यादा लीटर का स्टोरेज गीजर रिकमेंड होता है। लेकिन याद रखिए, ये सिर्फ एक जनरल आइडिया है, आपके लिए एक सूटेबल कैपेसिटी आपके एक्चुअल यूजेज पर ही डिपेंड करता है। तो अगर आपको लॉन्ग वार में बाथ लेना पसंद है तो आपको थोड़ा बड़ा गीजर ही लेना चाहिए। अगला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, पावर कंजप्शन या फिर बिजली का बिल कितना आएगा। तो गीजर खरीदने से पहले ये सोचना जरूरी है कि आपका बिजली का बिल कितना बढ़ेगा, जिसके लिए आप एक सिंपल कैलकुलेशन आप समझ सकते हैं। अगर आपका गीजर तीन किलोवाट का है और आप उसे एक घंटा के लिए यूज करते हैं तब आपका तीन यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन आएगा। और अगर आपके एरिया में एक यूनिट का रेट पाँच रुपया है तो फिर आपका पंद्रह रुपीज़ पर आवर का बिजली बिल आएगा। तो अगर आप सच में बिजली बिल बचाना चाहते हैं तो सिंपल है, आप गीजर को सिर्फ उतना ही टाइम ऑन रखें जितना की जरूरत हो। चलिए आइए अब मार्केट में अवेलेबल टॉप Instant Geyser के बारे में बात करते हैं, जहां मैंने ज़्यादातर सभी ब्रांड के बेस्ट मॉडल के लिए, जिसमें आपको स्टेनलेस स्टील का inner tank with different protective coatings, quality heating element और सभी स्टैंडर्ड फीचर के साथ साथ एक से छः लीटर तक की कैपेसिटी के साथ थ्री किलोवाट और 4.5 किलोवाट के वेरिएंट वाले कई मॉडल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके अलावा ऑलमोस्ट आपको सभी ब्रांड में एलईडी इंडिकेटर भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो पांचवें नंबर पर है हमारे पास बजाज का ये बजट फ्रेंडली ऑप्शन, जो कि सिर्फ आपको अमेजन पर 2900 का मिल जाएगा। इसमें भी आपको 3 लीटर की कैपेसिटी और 3 किलोवाट की पावर रेटिंग वाला कॉपर हीटिंग एलिमेंट मिलता है, जो कि आपका पानी झटपट गर्म कर देता है और इसमें आपको 6 बार की प्रेशर रेटिंग मिलती है। साथ ही इस पर आपको टोटल 2 ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है। तो चलिए अब इसके प्रोज और कॉन को भी देख लेते हैं। अगर प्रोज की बात करें तो नॉर्मली यह एक सिंपल गीजर है, इसमें आपको बेसिक से फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर इसके कॉन के बारे में बात करें तो हाँ, इसमें आपको काफ़ी लिमिटेड फीचर्स मिलते हैं, पर हाँ प्राइस के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा गीजर है। लेकिन अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो फिर मैं आपको इसे लेने से मना करूंगा, क्योंकि इसमें आपको एनोड रॉड नहीं मिलता है। बाकी आगे मैं आपको बता दूंगा कि किस गीजर में एनोड रॉड मिलता है। और इसके अलावा आपको मैक्सिमम गीजर्स में फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप नहीं मिलता है। और बजाज के इस गीजर में भी आपको कुछ भी फ्री नहीं मिलता। जिस गीजर में आपको फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप मिलेगा उसके बारे में मैं आगे मेंशन कर दूंगा। यानी अलग से आपका इंस्टॉलेशन और पाइप मिला करके लगभग 600 से लेकर के 700 रुपये तो पे करना ही पड़ेगा टेक्नीशियन को, और लगभग सभी ब्रांड्स इसी के आसपास चार्ज करते हैं। बजाज के अलावा क्रॉम्पटन का रैपिड जेट मॉडल भी हमारे लिस्ट के पांचवें नंबर पर है, जो कि आपको लगभग सेम बजट प्राइस में देखने को मिलेगा। इसमें आपको 3 लीटर का 6.5 प्रेशर रेटिंग वाला स्टेनलेस स्टील टैंक मिलता है और उसके अलावा आपको इसमें 3 किलोवाट का nickel coated copper heating element मिलता है। इसके टैंक पर आपको 5 साल की हीटिंग एलिमेंट पर 2 साल की और पूरे प्रोडक्ट पर 2 साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है। इसके साथ ही आपको 4 लेवल का एडवांस सेफ्टी के अलावा आपको पीयूएफ इंसुलेशन भी मिल जाता है, जो कि आपके पानी को लंबे समय तक गर्म रखने में मदद करता है। लेकिन एक instant Geyser में इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि नॉर्मली लोग Instant Geyser को यूज पानी को तुरंत गर्म करने के लिए ही लेते हैं। हाँ, लेकिन ये फीचर्स आपको स्टोरेज गीजर में काफी यूजफुल होता है। क्रॉम्पटन का 3 लीटर वाला मॉडल आपको 2700 में और 5 लीटर वाला आपको 3800 में मिल जाएगा। यह गीजर लेने से पहले आप इसका एक बार कौन भी सुन लीजिए। क्रॉम्पटन का आफ्टर सेल सर्विस एवरेज है और कभी-कभी इनके टेक्नीशियन को बुलाना इतना मुश्किल हो जाता है जैसे आप किसी सेलिब्रिटी को इनवाइट कर रहे हैं। ऑल इन ऑल अंडर 3000 में यह एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, लेकिन सिर्फ इसके एवरेज आफ्टर सेल सर्विस की वजह से ही हमने इसे पांचवें नंबर पोजीशन पर रखा है। अगर आप थोड़ा स्टाइलिश गीजर ढूंढ रहे हैं तो फिर आप इसके ग्रेस मॉडल को भी चेकआउट कर सकते हैं, जो कि आपको थोड़ा कॉस्टली यानी 3500 में मिल जाएगा। इस वीडियो में मैंने जितने भी Instant Geyser को रिकमेंड किया है उन सब का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट चौथे नंबर के गीजर की तरफ, जो कि बजाज की तरह ही एक बजट फ्रेंडली ऑप्शन है और यह V-Guard के तरफ से आने वाला जियो वाला मॉडल है, जिसका 3 लीटर का प्राइस 2900 है। इसमें भी आपको 3 लीटर के अलावा 5 लीटर का भी कैपेसिटी और 3 किलोवाट का पावर रेटिंग मिलता है। इसके 304 ग्रेड के स्टेनलेस स्टील टैंक पर आपको 6.5 बार का प्रेशर रेटिंग मिल जाता है। प्लस इसमें आपको thermostat, thermal cut off, pressure release valve और एंटी साइफन वाल्व जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। और इसका एंटी साइफन सिस्टम आपके गीजर के गर्म पानी को सप्लाई में वापस जाने से रोकता है। वारंटी की बात करें तो इसमें आपको पूरे प्रोडक्ट पर 2 साल की हीटिंग एलिमेंट पर भी दो साल की और इनर टैंक पर आपको पाँच साल की वारंटी मिलती है। अगर इसके प्रोज की बात करें तो इसमें भी आपको सभी जरूरी फीचर्स और सभी टाइप के सेफ्टी फीचर्स भी मिल जाते हैं। साथ ही आपको पैन इंडिया में इसकी सर्विस आसानी से मिल जाती है, फिर चाहे आप शहर में रहते हो या फिर छोटे गांव से हैं। अगर इसके कौन की बात करें तो हम इस प्रोडक्ट का कौन तो नहीं बोल सकते, बाकी आप डिसाइड करिएगा कि ये कौन है या फिर नहीं है। इसका इंस्टॉलेशन और पाइप पेड है, लेकिन ये इन्होंने इसे क्लियरली मेंशन किया है वेबसाइट के ऊपर, इसे दूसरे ब्रांड की तरह छुपाया नहीं। बाकी दूसरे ब्रांड्स जो कि आपको फ्री इंस्टॉलेशन और फ्री पाइप प्रोवाइड करते हैं वो भी आपका फ्री नहीं होता है। हमें लगता है कि वो हमें सब ये फ्री दे रहे हैं, लेकिन प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ा करके हमसे ही वो चार्ज करते हैं और फिर हमें बताते हैं कि इसका इंस्टॉलेशन और पाइप दोनों फ्री है। यही सब ब्रांड्स का मार्केटिंग जाल होता है। बाकी देखा जाए तो एक बजट ऑप्शन होने के बाद भी we guard में आपको काफ़ी अच्छा सर्विस देखने को मिल जाता है। बाकी इसको खरीदने का एंड डिसीजन आपको ही लेना है। हाँ, इसके अलावा मैं आपको इसके जियो प्रो वाले मॉडल को भी फाइनल डिसीजन लेने से पहले चेकआउट करने के लिए जरूर रिकमेंड करूंगा, जो कि लुक में आपको थोड़ा बेहतर दिखता है। अगर आप इसके पेड इंस्टॉलेशन सुनने के बाद आप खुद से इंस्टॉलेशन करने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं यहाँ आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसके लिए प्रोफेशनल को ही बुलाएं, क्योंकि इसके दो वजह हैं। पहला, अगर आप खुद से इंस्टॉलेशन करते हैं इससे आपके गीजर का वारंटी वॉइड होने का खतरा रहता है, और दूसरा, एक प्रोफेशनल से इंस्टॉलेशन कराने से आपको सेफ्टी की भी पूरी गारंटी मिलती है। तो इसके बाद चलिए दोस्त अब बढ़ते हैं अपने लिस्ट के तीसरे नंबर पर, जहां हमारे पास है Racold के तरफ से आने वाला अल्ट्रो आई वाला मॉडल, जो कि आपका 3 लीटर और 6 लीटर दोनों की कैपेसिटी में आता है। और 3 किलोवाट की पावर रेटिंग के अलावा इसमें आपको एक टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब भी मिलता है, जिससे आप एनर्जी का भी बचत कर सकते हैं और आप अपने मोड के हिसाब से पानी का टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको एल्युमिनियम एनोड रॉड भी देखने को मिल जाता है, प्लस आपको इसमें फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप के साथ साथ 3 पिन प्लग भी मिल जाता है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसका 3 लीटर वाला मॉडल आपको 3800 में मिलेगा और इसका 6 लीटर वाला मॉडल आपको 6000 में मिलेगा। तो इसका 6 लीटर वाला मॉडल मुझे थोड़ा ज़्यादा ही महंगा लगा। तो इससे पहले आप इसे चेकआउट करें, चलिए जल्दी से इसके प्रोज और कॉन को भी देख लेते हैं। आपके कंफर्ट को देखते हुए इसमें आपको टेम्परेचर कंट्रोल नॉब भी मिल जाता है, प्लस इसमें आपको फ्री इंस्टॉलेशन और फ्री फ्लेक्सी पाइप भी मिल जाता है। साथ ही अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो आपके गीजर को प्रोटेक्ट करने के लिए इसमें आपको एल्युमिनियम का एनोड रॉड भी मिलता है। अगर कॉन में इसके आफ्टर सेल सर्विस की बात करें तो इसका आफ्टर सेल सर्विस काफ़ी एवरेज है। कभी कभी इनके कस्टमर तो इतने बिजी होते हैं जैसे लगता है कि पूरा इंडिया है Racold का गीजर यूज कर रहा है, और बस इसीलिए Racold का यह गीजर हमारे लिस्ट में टॉप करते करते रह गया। अगर शॉर्ट में बताऊं तो ये गीजर काफ़ी अच्छा है और फीचर से भरा हुआ है। आप चाहें तो Racold का ही थोड़ा अलग डिजाइन में इसका प्रोंटो वाला मॉडल भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्त अगर आप छोटे शहर या फिर गांव से बिलोंग करते हैं तो मैं आपको अपने लिस्ट के अगले गीजर को कंसीडर करने के लिए कहूँगा। तो इसी के साथ चलिए अब बढ़ते हैं अपने लिस्ट के दूसरे और इंडिया के one of the most popular और ट्रस्टेड ब्रांड की तरफ, जो कि हैवेल्स का Instanio वाला मॉडल है, जिसमें आपको बाकी गीजर्स की तरह 304 ग्रेड का स्टेनलेस स्टील इनर टैंक मिलता है, जिस पर आपको आईएसआई मार्क भी मिलता है और ऐसे ही मटेरियल से हाई एंड Kitchen अप्लायंस बनाए जाते हैं। इसमें भी आपको 6.5 बार की प्रेशर रेटिंग मिल जाती है।
इसमें भी आपको दूसरे गीजर की तरह safety pressure valve, auto cut off जैसे स्टैंडर्ड फीचर मिल जाते हैं। और इसके अलावा इसमें आपको काफ़ी स्टाइलिश और बड़ा एलईडी इंडिकेटर दिया जाता है, जो कि देखने में काफ़ी कूल लगता है। अगर इसके वारंटी की बात करें तो टैंक पर आपको पाँच साल की, पूरे बॉडी और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट पर दो साल की और प्रोडक्ट पर आपको दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल जाती है। और ये अभी आपको अमेजन पर 3 लीटर वाला लगभग थर्टी एट हंड्रेड का आराम से मिल जाएगा और सिक्स लीटर वाला सिक्स थाउजेंड में। तो इसे खरीदने से पहले चलिए एक नज़र इसके प्रोज और कॉन पर भी डाल लेते हैं। तो अगर इसके प्रोज की बात करें तो इसमें आपको एस्थेटिक लुक और कलर चेंजिंग एलईडी इंडिकेटर के साथ साथ high quality stainless steel inner tank मिलता है। इसके साथ ही इसमें आपको पूरे इंडिया में बढ़िया आफ्टर सेल सर्विस और इसके अलावा इसमें आपको फ्री इंस्टॉलेशन और फ्लेक्सी पाइप भी देखने को मिलता है। अगर इसके कॉन की बात करें तो हैवेल्स वालों ने एक कमी कर दी, इसमें आपको किसी भी तरह का एनोड रॉड देखने को नहीं मिलता है। तो वैसे जगह जहां पर हार्ड वाटर आता है उसके लिए यह गीजर परफेक्ट नहीं रहेगा। तो दोस्त अगर आप टायर टू या फिर टायर थ्री सिटी में रहते हैं जहां पर कई ब्रांड्स के सर्विस अवेलेबल नहीं होते हैं और आपके एरिया में हार्ड वाटर का भी कोई दिक्कत नहीं है, तो डेफिनेटली यह आपके लिए एक बेस्ट चॉइस होगा। आखिर में दोस्त चलिए अब बात करते हैं अपने लिस्ट के नंबर वन Instant Geyser की, जो कि AO Smith की तरफ से आने वाला ई डब्ल्यू एस प्लस वाला मॉडल है, जिसमें आपको मिलती है ग्लास लाइन टैंक और glass coated enclosure heating element, जो मेरे हिसाब से एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन होता है। इसमें आपको एट बार का प्रेशर रेटिंग मिल जाता है, जिसका मतलब है आप चाहे ग्राउंड फ्लोर पर हो या फिर ट्वेंटी फ्लोर पर, आपको वाटर प्रेशर का टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसमें आपको रेकोल्ड जैसे ही हाई क्वालिटी का मैग्नीशियम एनोड रॉड भी मिल जाता है। साथ ही आपको सभी स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स के अलावा एक मल्टीपर्पज वाल्व भी मिलता है। वारंटी की बात करें तो आपको पूरे प्रोडक्ट पर दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, टैंक पर आपको पाँच साल की और ग्लास लाइन टैंक और glass coated enclosure heating element पर तीन साल की वारंटी मिलती है। तो इसका 3 लीटर वाला मॉडल आप अमेजन पर थर्टी टू हंड्रेड में परचेज कर सकते हैं। तो इसे खरीदने से पहले चलिए एक नज़र इसके प्रोज और कॉन पर भी डाल लेते हैं। प्रोज की बात करें तो इसमें आपको high pressure rating, best in class protective coating on both heating element and tank और हाई क्वालिटी एनोड रॉड मिलता है। वहीं अगर इसके कॉन की बात करें तो छोटे शहरों में AO Smith का सर्विस थोड़ा वीक है। और हाँ, थ्री थाउजेंड के ऊपर प्राइसिंग रखने के बाद भी इसमें आपको फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप नहीं मिलता है। तो दोस्त AO Smith वैसे तो काफ़ी बढ़िया ब्रांड है और इनके प्रोडक्ट की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा आफ्टर सेल सर्विस में लैक करते हैं। इसीलिए अगर आप मेट्रो सिटीज़ में नहीं रहते हैं तो शायद आपको इसे अवॉइड करना चाहिए। मित्र अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर करिएगा। और हाँ, अगर आपके पास कोई सवाल है वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज़ आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं फिर जब आप चाहें, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपनों का। नमस्कार।